रीतिकाल की शुरुआत के लिए। समय कब से माना जाता है? सोलह सौ अट्ठावन से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी तक का जो समय है वो रीतिकाल की समय सीमा में आता है। आपको पता है सत्रह सौ से उन्नीस सौ का जो समय है वो रीतिकाल के नाम से जाना जाता है। मध्यकाल का ही एक पार्ट है। मध्यकाल का जो उत्तरी हिस्सा है समय का, बाद वाला हिस्सा, उत्तर मतलब बाद का हिस्सा। मध्यकाल के पूर्व हिस्से को क्या बोलते हैं? पहले वाले हिस्से को बोलते हैं भक्ति काल, और उत्तर वाले हिस्से को यानी कि बाद वाले हिस्से को बोलते हैं रीतिकाल। इसका समय ध्यान रखिएगा, ये ईस्वी सन में लिखा हुआ है और ये ऊपर विक्रमी संवत में लिखा हुआ है। इस काल की प्रमुख धारा का विकास कविता की रीति के आधार पर हुआ और इसी वजह से इसका नामकरण क्या पड़ गया? रीतिकाल पड़ गया। अब आगे हम ये समझने वाले हैं कि रीति थी क्या, कहाँ से आई रीति, रीति कहते किसको है, क्या वही रीतियों का अनुपालन इस sahitya में किया गया जो वास्तव में रीति के दायरे या रीति की श्रेणी में आते हैं? वहां पर भी इस चीज का लोप हुआ है, वहां पर भी इस चीज का जो है एक गलत तरीके से इस्तेमाल हुआ है। तो ये सब हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। आप ये ध्यान में रखिएगा, कविता की रीति के आधार पर इस काल का नामकरण रीतिकाल पड़ा। इस चीज को ध्यान में रखिए। मुख्य धारा की जो कविता थी वो कविता कैस किस आधार पर लिखी गई? रीति के आधार पर लिखी गई। यही वजह है कि इस काल को हम रीतिकाल नाम देते हैं। रीतिकाल समृद्धि और विलासिता का काल है। एक तरीके से केंद्रीय सत्ता स्थापित हो जाने से एक समृद्ध शासन परंपरा का निर्माण हुआ और इसी का परिणाम हुआ कि एक तो ये सबसे मजेदार बात क्या है, वो जो टाइम है ना सत्रह सौ से उन्नीस सौ विक्रम संवत का, वो समय बड़ा अच्छा था। उस समय धन धान्य से परिपूर्ण और एक तरीके से प्रकृति ने भी साथ दिया और यही वजह थी कि लोगों की जिंदगी जो है वो काफी खुशहाल लग रही थी। एक इस तरफ झुकने का कारण, विलासिता की तरफ तरफ झुकने का कारण ये भी रहा है। रीतिकाल के समाप्ति के बाद अठारह सौ सत्तावन के आसपास आपको पता होगा, अठारह सौ सत्तावन से लेके और उन्नीस सौ पंद्रह तक का जो समय, वो समय बड़ा कष्टकारक समय था, बड़ा दुखदाई समय था भारतीय जनता के लिए भी और विश्व की जनता के लिए भी। तो रीतिकाल समृद्धि का समय था और समृद्धि के कारण विलासिता पनपती है। तो विलासिता और समृद्धि का एक संयुक्त समय था वो रीतिकाल। और इस समय पर राजनीतिक स्तर पर भी परिवर्तन देखने को मिले। आपको पता होगा शाहजहां को जिस प्रकार, शाहजहां ने जिस प्रकार कला में रुचि दिखाई और उसका परिणाम क्या हुआ कि उसका जो राज्य था वो धीरे धीरे जो है एक तरीके से अलग अलग सामंतों अलग अलग लोगों के द्वारा जो शासन में वर्चस्व रखते थे, उन लोगों के द्वारा धीरे धीरे हड़पा जाने लगा। मतलब छोटे छोटे हिस्सों में बंटने शुरू हो गए थे वो तो राज्य के छोटे छोटे हिस्से बनने शुरू हो गए थे। और हर एक सामंत, हर एक सूबेदार अपने आप को स्वतंत्र राजा के तौर पे घोषित कर रहा था। और इसका परिणाम क्या हुआ? उसने घोषित कर दिया। घोषित करने के बाद वो भी वैसी ही जीवन शैली अपना रहा था जैसा कि उनका राजा जीवन शैली अपना रहा है। इसका प्रभाव क्या हुआ कि शासन वर्ग में विलासिता जो थी वो एक स्तर से दूसरे स्तर पर नहीं बल्कि सीधे पांचवें स्तर पर पहुंच गई। आप समझ रहे हैं? एक एक तो ये होता है कि दस प्रतिशत विलासिता थी लोगों की जीवन शैली में, और एक ऐसा समय आया शाहजहां का समय, जिस समय हर एक सूबेदार ने अपने आप को एक स्वतंत्र राजा के रूप में, अपने आप को एक ताकतवर और एक अलग शासन सत्ता के रूप में घोषित कर दिया। तो ये जो दस प्रतिशत की बात थी वो सीधे पहुंच गई पचास प्रतिशत। वो अधीन तो है मुगल सत्ता के, लेकिन उनकी अपनी शक्ति, अपनी ताकत है। और इसका प्रभाव ये हुआ कि उन्होंने भी वही जीवन शैली अपनाई जो केंद्रस्थ राजा या केंद्रस्थ बादशाह की थी। मतलब विलासिता में पांच गुना वृद्धि की उन्होंने। तो एक राजनीतिक स्तर पर बड़ा परिवर्तन देखने को मिला। और जब राजनीति में परिवर्तन होता है तो सीधा सा समाज पर परिवर्तन होता है, और समाज पर जब समाज में वो परिवर्तन दिखाई देता है तो वही परिवर्तन लगभग लगभग sahitya में भी उतर आते हैं, ये आप अच्छे से जानते हैं। मुगल सत्ता एक ऐसी स्थापना, यहाँ आप ये इस चीज का ध्यान रखें, मुगल सत्ता दूसरी बार स्थापित हुई है ना। अकबर के बाद का जो समय है, या अकबर और अकबर के बाद का समय है, वो दूसरी बार मुगल सत्ता की स्थापना का समय है। और इस बार जब मुगल सत्ता स्थापित हुई और मुगल शासन का जो तरीका था वो तरीका बिल्कुल बदला, एक व्यवस्थित रूप सामने आया, और वो व्यवस्थित रूप शाहजहां नहीं संभाल पाया, क्योंकि उसकी रुचि राजनीति में नहीं थी, उसकी रुचि जनसेवा में नहीं थी, बल्कि उसकी रुचि जनसेवा से ज्यादा, राजनीति से ज्यादा किसमें थी? कलाओं में थी। वो एक कलाकार का और एक विलासी प्रवृत्ति का व्यक्ति था। तो मुगल सत्ता की दूसरी बार स्थापना हो चुकी थी और इस वजह से शाहजहां उसको संभाल नहीं पाया था, उसी परंपरा को जो आपके पहले देखने को मिलती है। और इसका प्रभाव ये हुआ कि कई सारे सामंतों ने, कई सारे जागीरदारों ने, कई सारे स्थानीय राजाओं ने, कई निजामों ने अलग-अलग जगह से अपने आप को एक स्वतंत्र सत्ता के रूप में घोषित कर दिया। और इससे न सिर्फ समाज में बल्कि हर वर्ग में, समाज के हर वर्ग में। यहाँ बात सिर्फ कुलीन तंत्र की नहीं की जा रही है, यहाँ बात सिर्फ अभिजात्य वर्ग की नहीं की जा रही, शासन शासक वर्ग की नहीं की जा रही, बल्कि शासक वर्ग से जुड़े हुए हर एक व्यक्ति, चाहे वो अप्रत्यक्ष हो चाहे वो प्रत्यक्ष हो, हर एक के जीवन में विलासिता ने घर बना लिया था। साधना के काल में भक्ति युग, भक्ति युग से ये इसी बात से भिन्नता रखता है ये रीतिकाल का समय कि इसमें कोरी विलासिता ही उपास्य बन गई और वैराग्यपूर्ण साधना जो थी वो गायब हो गई। भक्तिकाल और रीतिकाल में कोई बहुत बड़ा ऐसा नहीं है कि ये एक लंबे समय का गैप रहा है, नहीं। भक्तिकाल के तुरंत बाद ही जब रीतिकाल की शुरुआत मानी जाती है और समय के हिसाब से, क्योंकि रीतिकाल और भक्तिकाल में कहीं पर भी कोई कंफ्यूजन नहीं होता है। और ये बात भी ध्यान में रखें कि अचानक कोई काल नहीं लगता है या अचानक किसी काल की या किसी प्रवृत्ति के साहित्य की शुरुआत नहीं होती है, उसके गुण पहले देखे जाते हैं, उसके सूत्र पहले ही मिल जाते हैं। भक्ति काल के उत्तरार्ध में ये बात अच्छे तरीके से साहित्य में उतर चुकी थी। क्या चीज? विलासिता। भले ही वो कोई धार्मिक प्रतिष्ठान हो या भले ही वो कोई धार्मिक संप्रदाय विशेष हो, चाहे वो कृष्ण भक्ति से जुड़ा हुआ हो, चाहे वो राम भक्ति से जुड़ा हुआ हो और चाहे वो सूफी से जुड़ा हुआ हो, किसी से भी जुड़ा हुआ हो, उनके यहाँ पर वैराग्यपूर्ण जीवन शैली की अपेक्षा, भक्तिपूर्ण जीवन शैली की अपेक्षा, या फिर कहें कि एकदम साधारण जीवन शैली की अपेक्षा विलासिता उन लोगों में भी घर कर चुकी थी। किसी बहुत बड़े संप्रदाय के कोई महंत हुए हैं या फिर उस संप्रदाय के प्रवर्तक विशेष हुए हैं, संप्रदाय को चलाने वाले गद्दी नसीन व्यक्ति हुए हैं, उन लोगों के भीतर भी वही विलासिता घर कर गई थी जो केंद्रस्थ राजा को, राजा के व्यक्तित्व में देखी जा सकती है। क्या आवाज में कोई प्रॉब्लम आ रही क्या? एक बार चेक।
नहीं सर।
त्रिवेश जी एक बार है ना रिजॉइन कर लीजिए आप, शायद नेटवर्क का कोई इश्यू रहा होगा। तो जो वैराग्यपूर्ण जीवन शैली भक्तिकाल का मुख्य अंश थी, आपने देखा होगा भक्तिकाल में, भक्तिकाल का जो पूर्व का हिस्सा है उसमें कितनी सादगीपूर्ण जीवन शैली दिखाई गई है। कहीं पर भी किसी भी कवि ने किसी भी व्यक्ति विशेष की या फिर किसी भी चरित नायक की वो जीवन शैली नहीं दिखाई है जो एक तरीके से विलासितापूर्ण हो। और आप उत्तरार्ध काल का साहित्य देखिए, भक्ति काल का ही, भक्ति काल का, रीति काल की बात नहीं कर रहा हूं, सिर्फ भक्ति काल की। भक्ति काल के उत्तरार्ध का साहित्य देखिए, चरित नायक वही है, कृष्ण ही है वहां पर, राम ही है वहां पर ना, शिव ही है वहां पर, लेकिन इन तीनों के चरित्रों को देखिए, विष्णु है, विष्णु के चरित्र को देखिए, अब उनकी जीवन शैली विलासितापूर्ण बन गई है।
कारण क्या हुआ? वही सत्ता की स्थापना, और सत्ता कैसी थी? जो विलासितापूर्ण जीवन में यकीन करती थी, जो प्रजा से भारी टैक्स वसूल करने के बाद में, कर वसूल करने के बाद में अपने अपने जीवन में एक तरीके से विलासिता वाले उस कॉलम को पूरा फुलफिल करना चाहती थी, भरना चाहती थी। इसका प्रभाव समाज पर पड़ा। जब समाज पर ये प्रभाव पड़ा तो सीधी सी बात है, साहित्यकारों के यहाँ पर, रचनाकारों के यहाँ पर भी साफ साफ तौर पे देखने को मिला कि चरित नायक वही होगा, सर्वश्रेष्ठ या सर्वश्रेष्ठ चरित नायक वही है जिसकी जीवन शैली विलासितापूर्ण है। और ये चीज जो है एक तरीके से भक्ति काल के उत्तरार्ध में ही शुरू हो चुकी थी, और जैसे ही रीतिकाल का समय माना जाता है सत्रह सौ विक्रम संवत से या सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी से, उस समय से तो ये सभी लोगों के यहाँ पर एक तरीके से मुख्य धारा में शामिल हो गई। जो वैराग्यपूर्ण साधना थी, वैराग्यपूर्ण जीवन शैली थी, अति साधारण जीवन शैली थी लोगों की, रचनाकारों रचनाकारों की, चरित्र नायकों की, उस जीवन शैली को क्या कर लिया, विलासिता में कन्वर्ट कर दिया, बदल गई आपस में। और यही वो सबसे बड़ा रीजन है कि नाम भले ही वहां पर आपको राधा कृष्ण का दिखे या राम सीता का दिखे या शिव पार्वती का दिखे, लेकिन उनकी जीवन शैली में आपको रात दिन का अंतर दिखाई देगा। वहां पर रीतिकालीन साहित्य में या भक्तिकाल के उत्तरार्ध के साहित्य में, जिनके बारे में थोड़ा बहुत हमने पिछली क्लास में पढ़ा था, अन्य प्रवृत्तियों का साहित्य, वहां आप देखेंगे कि राजा रानी के बहाने से, सॉरी देवी देवताओं के बहाने से, अलौकिक चरित्रों के बहाने से लौकिक चरित्रों की स्थापना की गई है। वर्णन उनका किया गया राम, राधा और कृष्ण का सामने प्रत्यक्ष तौर पे, लेकिन अप्रत्यक्ष तौर से कहीं ना कहीं वही चीज लिंक की गई किसके साथ में, जिसके वो दरबारी कवि थे, जिसके वो आश्रय में रहकर रचनाएं किया करते थे। उस राजा और उस रानी को उन लोगों ने क्या बनाया, एक तरीके से चरित नायक की तौर पे स्थापित कर दिया। आप देखते होंगे किशनगढ़ शैली की चित्र शैली है और वहां पर बनी ठनी एक एक चित्रकला बनती है। इस चित्रकला को आप देखेंगे जो भक्ति काल के दौरान जो भी चित्र बनाए गए हैं, ये रीतिकाल की है वैसे, भक्ति काल के दौरान जितने भी चित्र बनाए गए ना, उनमें सादगी है, उनमें सरलता है, उनमें सात्विकता है, और उनमें बाह्य सौंदर्य को कहीं पर भी कोई स्थान नहीं दिया गया है। भीतरी सौंदर्य को ज्यादा महत्व दिया गया है। और भीतरी सौंदर्य क्या होता है? विचारों की सुंदरता, है तरीके की सुंदरता, सिद्धांतों की सुंदरता, सोचने की सुंदरता, ये सब भीतर की भीतर की सुंदरता है, किसी व्यक्ति के अंदरूनी व्यक्तित्व की सुंदरता है। और जब यही बाहर की सुंदरता में कन्वर्ट हो जाती है तब उसके शरीर की सुंदरता का वर्णन किया जाता है। तो बनी ठनी स्टाइल की पेंटिंग में ऐसा नहीं कि वो पहली बार ही सामने आई है, लेकिन वो जो परिवर्तन देखा गया बड़े स्तर पर, उसका प्रभाव रीतिकाल है। जो जो प्रवृत्तियां रीतिकाल में आकर भक्ति काल की प्रवृत्तियों को दबोच लेती है, भक्ति काल की प्रवृत्तियों पर हावी हो जाती है, उसी का एक एक तरीके से कैनवास पर अंकन आपको बनी ठनी में देखने को मिलता है। और सिर्फ बनी ठनी इसका एक उदाहरण नहीं है, बल्कि समूचा राजपूताना और यहाँ की जो भी स्कूल आर्ट पेंटिंग स्कूल्स है जितनी भी, उन सब में ये परिवर्तन यकायक देखने को मिलता है। अचानक से ये चीजें देखने को मिलती है कि परिवर्तित हुई ये चीजें। और इसके पीछे सबसे बड़ा कारण था सत्ता की स्थापना तो हो गई केंद्रीय सत्ता की, लेकिन उसने जिस जीवन शैली को अपनाया है, बाबर की जीवन शैली देखिए, वो कठोरतापूर्ण जीवन शैली है ना, उसमें एक तरीके से यथार्थ ज्यादा है। और उसके बाद के शासकों की जीवन शैली देखिए, वहां पर विलासिता नजर आएगी आपको, क्योंकि एक तरीके से राज्य जो है उनको बना ठना मिल गया है, पहले से तैयार, पहले से बनाया हुआ एक बड़ा साम्राज्य उन लोगों को मिल चुका था। तो ये परिवर्तन जो राजनीतिक स्तर पर हो रहे थे, वही परिवर्तन आपको sahitya में भी, वही परिवर्तन आपको सामाजिक जीवन में भी, वही परिवर्तन आपको धार्मिक जीवन में भी सामान्य तौर पर देखने को मिलते हैं इस समय विशेष में। सजीव श्रृंगार की चाह इस युग के sahitya में प्रतिबिंबित होती है और ये आप देखते हैं, भले ही वो देवी देवता है, लेकिन देवी देवताओं के भी बाह्य सौंदर्य यानी कि स्थूल सौंदर्य को रीतिकाल की शुरुआत से ही महत्व दिया गया। दिखने में कैसे हैं उनके, उनका श्रृंगार कैसा है, सोलह श्रृंगार की जो बात आती है वो रीतिकाल में ही आती है देवी देवताओं के यहाँ पर, देवी देवताओं के संदर्भ में। अन्यथा आदिकाल में यही चीजें वर्णित की गई है। ऐसा नहीं कि आदिकाल में श्रृंगारिक वर्णन नहीं है, आदिकाल में भी खूब श्रृंगारिक वर्णन है, लेकिन वो चरित्र ऑलरेडी अलौकिक चरित्र नहीं थे, बल्कि लौकिक चरित्र थे। वहां पर सीधे तौर पे कहानी की शुरुआत राजा रानी के नाम से ही की गई। भक्ति काल में, भक्ति काल का जो उत्तरार्ध का समय है, उस समय कहानी की शुरुआत तो अलौकिक चरित्रों के नाम से की गई है, लेकिन अंत ले जाकर कहाँ करते हैं, वो अपने आश्रय आश्रय देने वाले राजा या रानी के ऊपर ले जाकर उस रचना का अंत कर देते हैं। इसका मतलब क्या हो गया, वो निरूपित कर रहे हैं, वो स्थापित कर रहे हैं कि उनके राजा रानी ही वास्तव में अलौकिक अवतार है, उनके राजा रानी ही ठीक वैसे है जैसे कृष्ण और राधिका की जोड़ी थी।
तो बाह्य सौंदर्य इस समय विशेष का, रीतिकाल विशेष का एक एक तरीके से एक सबसे बड़ा कारण बना कि ये साहित्य जो है सबसे अलग गिना जाने लगा, उसको एक अलग श्रेणी में रखा गया। अब समझिए कि रीति का मतलब क्या है, क्यों इस काल का नामकरण रीतिकाल रखा गया है, रीति क्या है। साधारण अर्थों में समझे हम तो रीति का अर्थ होता है कोई भी काम करने का हमारा जो तरीका होता है ना, वो रीति कहलाता है। या आप इसको कह सकते हैं, ऐसे समझ सकते हैं, किसी भी काम को करने की स्टाइल रीति कहलाती है। किसी भी काम को करने का जो मार्ग होता है, स्टाइल या तरीका क्या है, मार्ग ही तो है। कोई काम कैसे करना है, किस रूप में करना है, उसकी एक रूपरेखा बनाई जाती है, उसका एक मार्ग बनाया जाता है, उसका एक पहले मैप बनाया जाता है। उस मैप के अकॉर्डिंग, उस मार्ग के हिसाब से अगर आप चल रहे हैं, इसका मतलब आप किस पे चल रहे हैं, रीति पे चल रहे हैं। बने बनाए तरीके पे चलना रीति पर चलना होता है। ये साधारण अर्थ है, ठीक है। Hindi के रीति शास्त्र का आधार आप जानते हैं पूर्ण रूप से संस्कृत का काव्य शास्त्र है, लेकिन अंतर क्या है दोनों में? इसका मतलब ये नहीं हो गया सीधे सीधे तौर पर कि संस्कृत के काव्य शास्त्र का पूरा अध्ययन करने के बाद या फिर संस्कृत के काव्य शास्त्र को ही ट्रांसलेट किया गया Hindi में और उसी को जो है रीति कहा गया, Hindi का रीति, Hindi की काव्य रचना की रीति माना गया। ये पूर्णतः सटीक नहीं बैठता है। क्यों नहीं बैठता, इसके पीछे कारण है। संस्कृत में रीति जो है किसी काव्य का एक तरीके से प्रधान गुण माना जाता है, काव्य का या साहित्य का धर्म माना जाता है। और Hindi के साहित्य में स्पेशली जो रीतिकाल का साहित्य, वहां पर इसको एक सब्सिडरी चीज के रूप में देखा गया, एक सहायक रूप में देखा गया। कैसे सहायक रूप में देखा गया, इसको समझिए। संस्कृत के साहित्य में रीति को काव्य की आत्मा माना गया, रीति को काव्य का धर्म माना गया। बिना रीति के काव्य की रचना नहीं हो सकती है, ऐसा संस्कृत के आचार्य कवियों ने कहा है। और इसके प्रतिपादन के लिए एक सिद्धांत भी आता है। आचार्य वामन ने अपने ग्रंथ काव्यालंकार सूत्र में इस चीज को प्रतिपादित किया है कि रीति ही क्या है, काव्य की आत्मा है। रीतिरात्मा काव्य, अर्थात रीति ही काव्य की आत्मा है, बिना रीति के काव्य की रचना नहीं की जा सकती है। आपको पता है ना, कई सारी रीतियां जो है संस्कृत का आचार्य कवि बताते हैं, जैसे वैदर्भी, पांचाली, गौड़ी, लाटी, ये साहित्य के हिसाब से अलग अलग रीतियां थी, तरीके थे।
और इन सब रीतियों का आधार क्या था? काव्य गुण। हम पढ़ते हैं ना Hindi sahitya में, काव्य शास्त्र में, कि तीन प्रकार के गुण होते हैं काव्य के, प्रसाद गुण, ओज गुण और माधुर्य गुण। उन काव्य गुणों के आधार पे संस्कृत में भी ऐसे ही तीन की बजाय कई सारे काव्य गुण गिनाए जाते हैं। अलग अलग जो है व्याख्याकार या अलग अलग आचार्य का भी अलग अलग काव्य गुणों की संख्या बताता है और उन्हीं काव्य गुणों के आधार पर रीतियों का निर्माण किया गया है। तो जो कवि काव्य गुणों को आधार बना करके रीतियों में निरूपित रचना करता था वो sahitya कहलाता था, उसी को संस्कृत में sahitya कहा जाता था। लिखा तो और भी बहुत कुछ जाता था लेकिन वो sahitya की श्रेणी में नहीं आता था। अब Hindi sahitya में क्या हो गया, ये धारणा जो थी कुछ कुछ अर्थों में ग्रहण की गई, बाकी अपने हिसाब से अपने तरीके से आचार्य कवियों ने एक नई परंपरा बनाई, एक नया ही जो है काव्य शास्त्र निर्मित किया। ये गुण ग्रहण किए गए कि काव्य में गुण होते हैं, काव्य में रीतियां होती है, लेकिन इनका प्रयोग अपने हिसाब से करना है। ये आचार्य कवियों ने एक नया तरीका, एक नया मार्ग बनाया और इसी मार्ग को रीति कहा गया। और इसी मार्ग के हिसाब से जो लोग चलते थे, भले ही देखो तीनों तरीके हैं, एक तो मार्ग बनाने वाले लोग, एक मार्ग पर चलने वाले लोग और एक उस मार्ग को छोड़कर अलग मार्ग पर चलने वाले लोग या अपने अपने मार्ग पर चलने वाले लोग। सब कहीं ना कहीं रीति से जुड़े हुए हैं, सब कहीं ना कहीं उस मार्ग से जुड़े हुए हैं। एक वो व्यक्ति जिसने मार्ग बनाया है, तीन ही प्रकार के कवि थे, एक मार्ग बनाने वाले कवि यानी कि रीति निर्माणकर्ता कवि, दूसरे इस रीति की परंपरा पर इस मार्ग पर चलने वाले लोग या कवि, तीसरे प्रकार के वो लोग थे, वो कवि थे जो इस मार्ग पे नहीं चलते थे, इस मार्ग को श्रेष्ठ नहीं मानते थे, वो अपना मार्ग खुद बनाते थे, कोई शॉर्टकट यूज करके, कोई और तरीका यूज करके, लेकिन चल तो वो भी यहीं रहे हैं, ऐसा नहीं कि वो कहीं और जा रहे हैं, नहीं, वो भी इसी धरातल पर चल रहे हैं, इसी जमीन पे चल रहे हैं। और जमीन किसकी? कविता की जमीन, काव्य की जमीन। चल तो वो भी इसी जमीन पर रहे हैं, लेकिन उनका अपना मार्ग है। उन्होंने आचार्य कवियों के द्वारा या फिर जिन लोगों ने ये मार्ग बताया है उन लोगों के अनुसार वो लोग नहीं चलते हैं, बल्कि अपने तरीके से चलते हैं। तो तीन प्रकार के ही लोग जो है देखे गए इस समूचे समय में, और तीनों प्रकार के लोग प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष तौर से रीति से जुड़े हुए थे, कविता करने के तरीकों से जुड़े हुए थे। और इसी कारण से रीतिकाल के पूरे sahitya को तीन अलग-अलग हिस्सों में विभाजित किया गया है। एक, जिन लोगों ने ये रीतियां निर्माण की है उनको बोला गया रीतिबद्ध कवि। बद्ध करना मतलब बनाना, बांधना। जिन लोगों ने रीति बांधी वो रीतिबद्ध कवि। हालांकि इनके बारे में हम आगे पूरा अलग से डिस्कस करेंगे, अभी शॉर्ट में ही इनको समझा रहा हूं। रीतिबद्ध कवि मतलब जिन्होंने रीतियां बांधी, और जिन लोगों ने रीतियां बांधी वो कवि कहलाए आचार्य कवि।
दूसरे वे कवि थे जो इस बंधी बंधाई रीति पर चलते थे और रीतियां बांधने के लिए इन आचार्य कवियों ने क्या किया, कुछ ऐसी रचनाएं की, कुछ ऐसे ग्रंथ बनाए जिनमें कविता करने के तरीके सिखाए कि आपको कविता कैसे करनी है, किस प्रकार से आपको काव्य गुणों का इस्तेमाल करना है, कैसे काव्य गुणों पर चल करके काव्य रीतियों का निर्माण करना है और उन काव्य गुणों और रीतियों का प्रयोग करते हुए किस प्रकार आप अलंकारों का प्रयोग करेंगे, किस प्रकार से आप रसों का प्रयोग करेंगे, कौन से छंद में कौन सा अलंकार और कौन से रस को प्रमुखता दी जा सकती है, कौन से छंद के कारण कौन सी कौन से काव्य गुणों में एक रोचकता आती है, काव्य गुणों को स्पष्ट करने में सरलता मिलती है, ये सब तरीका बताया, ये सब मार्ग बताया कविता करने का। किन लोगों ने? जिन लोगों ने ये रीतियां बांधी है। रीतियां रीतियां बांधने वाले कवि रीतिबद्ध कहलाए और इन कवियों को आचार्य कवि भी कहा गया, क्योंकि ये सिखाते थे कविता करना। और ये जो ग्रंथ लिखे थे जिनमें रीतियां निर्धारित की गई थी, जिनमें कविता करने के तरीके बताए गए थे, इन ग्रंथों को कहा गया लक्षण ग्रंथ। लक्षण ग्रंथ क्यों कहा गया? क्योंकि कविता करने के क्या लक्षण हैं, एक श्रेष्ठ कविता के क्या लक्षण होने चाहिए, क्या गुण होने चाहिए, वो गुण वो लक्षण इन ग्रंथों में स्पष्ट किए थे उदाहरण देकर के। खुद कविता नहीं की, बल्कि जो लोग उस समय कविता कर रहे थे उनकी कविता उठाई और उसको उदाहरण के तौर पे प्रस्तुत किया। उदाहरण के लिए मान लीजिए जसवंत सिंह थे जिन्होंने पांच हजार अलंकारों का एक ग्रंथ लिखा, जसवंत जसोभूषण। तो उन्होंने अलग अलग रचनाकारों की कविताओं को उठाया और बताया कि देखिए, स्पष्ट करके बताया, व्याख्या करके बताया, एक एक उदाहरण अपनी तरफ से भी देकर बताया कि देखिए यहाँ इस तरीके से अगर आप अर्थ के आधार पे कुछ परिवर्तन करेंगे तो यहाँ पर अर्थालंकार होगा, ये वाला अर्थालंकार होगा। यहाँ अगर आप शब्द में हेरफेर करेंगे, वर्णों में हेरफेर करेंगे तो इससे वर्ण अलंकार बनेगा, मतलब कि एक जो है शब्द अलंकार बन जाएगा और इस शब्द अलंकार का विशेष रूप से ये नाम होगा। इस प्रकार से अलग अलग चीजों के बारे में, किसी ने अलंकारों के बारे में बताया, किसी ने रसों के बारे में बताया, किसी ने काव्य गुणों के बारे में बताया, किसी ने काव्य रीतियों का प्रयोग करने के तरीके बताए। ऐसे अलग अलग लोगों ने अलग अलग प्रकार के कविता करने के ग्रंथ लिखे, एक एक दो दो उदाहरण देकर। इन लोगों ने खुद कविता नहीं की, बल्कि उदाहरणों का इस्तेमाल किया अपने समय के कवियों का, और कुछ लोगों ने अपने खुद के उदाहरण दिए। सिर्फ उदाहरण के लिए इन्होंने कविता की, लोगों को सिखाने के लिए इन्होंने कविता की, इसलिए ये कवि क्या कहलाए, आचार्य कवि कहलाए। और इन्होंने रीतियां बांधी, रीतियां बनाई, इसलिए रीतिबद्ध कवि के नाम से जाने गए। दूसरे वो लोग थे जो इन बंदी मदाई रीतियों पर चलते थे।
आचार्य कवियों ने जो नियम बनाए थे, आचार्य कवियों ने जो तरीके बताए थे, उन तरीकों को सिद्ध करके बताया। और जिन लोगों ने उन तरीकों और रीतियों को सिद्ध करके बताया, वो लोग कहलाए रीति सिद्ध कवि। क्या कहलाए? रीति सिद्ध कवि। जैसे साइंस में होता है ना, एक प्रयोग दिया जाता है और अब आपको सिद्ध करके बताना उसको। प्रयोग दे दिया आपको क्या क्या चीजें इस्तेमाल करनी है, कैसे इस्तेमाल करनी है, परखनली में क्या क्या केमिकल डालना है, उसको कितनी देर आंच पे रखना है, कब उसको हटाना है, उसके बाद कितने सेकंड बाद उसको उसका ढक्कन खोलना है, सब कुछ आपको बता दिया पहले से। अब आपको क्या करना है, उसी चीज को प्रूव करके दिखाना है। इन आचार्य कवियों ने कविता करने के तरीके बता दिए, ये ये तरीके हैं कविता करने के, ये ये तरीके हैं अलंकारों का इस्तेमाल करने के, ये ये तरीके हो सकते हैं कि रसों के द्वारा आप एक एक अद्भुत कविता की रचना कर सकते हो, इस प्रकार रसों का परिवर्तन करें, इस प्रकार रसों का इस्तेमाल करें, ये वाले छंद अगर साथ में रखे जाएंगे तो एक अद्भुत तरीके की कविता बनेगी जो सुनने में अच्छी लगेगी, पढ़ने में अच्छी लगेगी। बहुत सारे अलग अलग जो कविता करने के तेवर हो सकते हैं, तरीके हो सकते हैं, वो आचार्य कवियों ने अपने इन लक्षण ग्रंथों में लिख दिए। अब इन्हीं लक्षण ग्रंथों को आधार बना करके इन लक्षण ग्रंथों में जो नियम दिए गए थे उन्हीं को प्रूव किया इन रीति सिद्ध कवियों ने। क्लियर? और इन रीति सिद्ध कवियों ने कविताएं लिखी, किस आधार पे लिखी, किस क्राइटेरिया को ध्यान में रखकर लिखी, इन लक्षण ग्रंथों के क्राइटेरिया को ध्यान में रखकर लिखी। इन लक्षण ग्रंथों में जो नियमावली दी गई थी कविता करने की, उससे बाहर ये कवि नहीं गए, उसके भीतर भीतर रहे। इन लोगों ने, जो रीति सिद्ध कवि थे, इन लोगों ने कोई प्रकार का लक्षण ग्रंथ नहीं लिखा, क्योंकि लक्षण ग्रंथ को इनको क्या करना था, प्रूव करना था, सिद्ध करना था। कविता की इन्होंने जेन्युइन कविता की, अपनी मौलिक कविता की है, लेकिन किस आधार पे की है, नियमों को, कौन से नियमों को ध्यान में रखकर की है, जो लक्षण ग्रंथों में आचार्य कवियों ने प्रस्तुत कर दिए थे। आचार्य कवियों ने पहले से नियम जो रखे गए थे उनके लक्षण ग्रंथों में, उन्हीं नियमों का इस्तेमाल करते हुए कविता बनाई। जैसे किसी आचार्य कवि ने कह दिया कि दोहा नामक छंद होता है, उसमें तेरह ग्यारह तेरह ग्यारह मात्राओं पर यति होती है और आप उसमें कई सारे अलंकारों का प्रयोग कर सकते हैं, और ऐसा भी नहीं है कि आप सिर्फ उसमें भक्तिपरक रचनाएं कर सकते हैं, भक्ति, श्रृंगार, नीति, आप चाहे जिसमें रचनाएं कीजिए। अब एक कवि ने इस चीज को फॉलो किया, उदाहरण के लिए बिहारी को ले लीजिए। बिहारी ने क्या किया, ये बात किसी लक्षण ग्रंथ में पढ़ी और उसके हिसाब से उन्होंने कविता लिखनी शुरू कर दी, कविता करनी शुरू कर दी। बिहारी ने कोई प्रकार का लक्षण ग्रंथ नहीं लिखा, बल्कि लक्षण ग्रंथों के आधार पर कविता लिखी। इसलिए बिहारी किस श्रेणी में रखे जाते हैं? रीति सिद्ध कवि कवियों की श्रेणी में।
तीसरे एक और प्रकार के कवि थे। मैंने कहा ना तीन तरह के लोग थे जो कविता की धरती पर चल रहे थे। कविता या काव्य की धरती पर तीन प्रकार के लोग चल रहे थे। पहले वो लोग जो कविता करने के तरीके बता रहे थे, मार्गों का निर्माण कर रहे थे, सड़कें बना रहे थे कि इस सड़क पर जाओगे तो आप जो है एक शहर से लेके दूसरे शहर तक पहुंच जाएंगे। दूसरे वो लोग थे जो इन सड़कों पर चल रहे थे, इन मार्गों का अनुसरण कर रहे थे, मार्गों के हिसाब से चल रहे थे। तीसरे वो लोग थे जो इन पे नहीं चल रहे थे, बल्कि अपना उनका एक खुद का ही रास्ता था। चल तो वो भी जमीन पर ही रहे हैं, और वो जमीन किसकी है? कविता की जमीन है, लेकिन उनका तरीका अलग था। वो जब चाहें तब रुक जाते थे, वो जब चाहें तब चल पड़ते थे। और इन कवियों के यहाँ पर, रीति सिद्ध कवियों के यहाँ पर ऐसा नहीं था। इनको इन लक्षण ग्रंथों में दी गई नियमों के बाहर नहीं जाने की मनाही थी, छूट नहीं थी इनको कि आप लक्षण ग्रंथों से बाहर जाकर कुछ करें, नहीं कर सकते थे। नया प्रयोग, अभिनव प्रयोग ये लोग नहीं कर सकते थे। और जो मुक्त कवि थे, जो अपने मार्ग पे चलते थे, उनको पूरी छूट थी। जैसे उदाहरण के लिए आप सरकारी बस में अगर यात्रा करते हैं तो उसका एक रूट फिक्स होता है, उसके वो कहाँ कहाँ रुकेगी उसके स्टैंड फिक्स होते हैं। वो वहां वहां पांच मिनट दस मिनट जितना निर्धारित समय उतने टाइम के लिए रुकती हैं, फिर चल पड़ती हैं। आपके हिसाब से नहीं कि आपका कोई दोस्त आ रहा है इसलिए आधे घंटे बीच में रोक लिए और उसके बाद रवाना कर लेंगे। और एक आप जब अपनी खुद की गाड़ी में जा रहे हैं तो चाहे जितना रुक जाए, एक दिन रुको, दो दिन रुको, पंद्रह दिन रुको, चाहे जितनी देर रुक जाओ, फिर आगे अगले स्टेशन तक पहुंचो। तो रीति मुक्त कवियों के यहाँ पर वो बिल्कुल फ्री थे, जैसा चाहे वैसा करें, लेकिन करनी उनको भी क्या है, कविता है। समझ में आ रही बात आपको? वहां पर कोई प्रकार की नियमावली नहीं। रीति मुक्त जो कवि थे उन्होंने न तो कोई लक्षण ग्रंथ लिखा, न ही लक्षण ग्रंथों में बताई गई नियमावली को फॉलो किया, बल्कि उन्होंने अपने तरीके से कविता की। की तो उन्होंने भी कविता ही है, ऐसा नहीं कि उन्होंने कुछ नई चीज बनाई है, उन्होंने कोई अलग चीज बनाई है कि हम कविता नहीं, हम तो कुछ और बनाएंगे, नहीं, बनाई तो उन्होंने भी कविता ही है, लेकिन उन्होंने अपने तरीके से बनाई। आचार्य कवियों के द्वारा या जो जो बड़े कवि माने जाते थे उन कवियों के द्वारा जो लक्षण ग्रंथ लिखे गए थे, उस लक्षण ग्रंथों की परिपाटी की कविता, लक्षण ग्रंथों की रीति की कविता उन्होंने नहीं की, अपने तरीके की कविता, अपने तरीके का विषय चयन किया, अपने तरीके के चरित्र चरित्रों का चयन किया, अपने तरीके से उन्होंने अलंकारों का प्रयोग किया, अपने तरीके से सब कुछ किया। इसलिए तीसरे प्रकार के जो कवि थे रीतिकाल में, वो कहलाए रीति मुक्त कवि। क्लियर?